अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा खान और आप देख रहे हैं my YouTube channel Learn with Aaysha. ये स्प्राउट है। आज आयशा इस स्प्राउट से आपको टेस्टी ब्रेकफास्ट रेसिपीज़ बताएगी। अंकुरित दालें हमारी हेल्थ के लिए बहुत मुफीद हैं, तो साबुत दालों को अंकुरित करके उसकी टेस्टी डिशेस बनाई जाए, खाने में भी अच्छा लगेगा और हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा। मूंग को मैंने सुबह भिगा दिया था और रात में इसे कपड़े में बांधकर रख दिया। 24 घंटे में हमारे मूंग अच्छे से अंकुरित हो जाएंगे। सबसे पहले इस मूंग का हम अच्छा पेस्ट बना लेंगे। मैंने मूंग का पेस्ट बना लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर हमने ये महीन पेस्ट बनाया। हम इसके डिफरेंट डिफरेंट डिशेस बनाएंगे। ये थोड़ा सा पेस्ट हम इस बाउल में निकाल लेंगे। इस मूंग में हम सबसे पहले थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। हल्दी डालने के बाद थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे, थोड़ा सा जीरा डालेंगे। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स करना है। हम बना रहे हैं उगे हुए मूंग का टेस्टी डोसा। एक अंडा डालेंगे। अंडा डालने से हमारा डोसा बहुत टेस्टी, सॉफ्ट और स्पंजी बनेगा। बिना अंडे का भी हम बना सकते हैं। विंटर का सीज़न है तो अंडे ज़रूर डालें। विंटर में अंडे खाने का अपना एक अलग ही मज़ा है। ये डोसा बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी है और इजी रेसिपी है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। बच्चों के लंच बॉक्स में भी हम इसे दे सकते हैं। ये हमारा बैटर बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया है। ये पैन में मैंने थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है। हमें इस तवे को अच्छे से गर्म करना है। बहुत ज़्यादा गर्म भी ना हो तवा और ठंडा भी ना हो। अब हम इसमें हमारा थोड़ा सा बैटर डालेंगे। बहुत ज़्यादा ना डालें, बहुत थिक भी नहीं बनाना है। इसको हम चम्मच से अच्छे से फैला देंगे। मीडियम फ्लेम रखना है। ये हमने अच्छे से फैला दिया है। ये डोसा बहुत ही स्पाइसी और बहुत टेस्टी बनता है। आप ज़रूर ट्राई करें। इसका हम ड्राई होने का इंतज़ार करेंगे। ये ऊपर से जब ड्राई होने लगेगा तब हमें इसे टर्न करना है। टर्न करने में जल्दबाजी न करें, आसानी से इसे बनाएं। दोनों साइड से हमें इसे अच्छे से सेकना है। माशाल्लाह देखो क्या लुक है। जितना अच्छा दिख रहा है उतना टेस्टी भी है। इसी तरीके से हम सारे डोसे बना लेंगे। तो है ना बहुत झटपट बनने वाली रेसिपी, टेस्टी ब्रेकफास्ट। अब हम दूसरी डिश बनाएंगे। ये मैंने थोड़े से हमारे पिसे हुए मूंग लिए हैं। हम तीन डिशेस बना रहे हैं तो इसे थोड़ा थोड़ा सा ले रहे हैं। इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ।
एक कटोरी सूजी लेंगे, एक प्याज डाली, प्याज को फाइन चॉप किया है, एक चम्मच जीरा लिया है, आधा चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेंगे, मिर्ची लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्दी थोड़ी सी, और ये मैं पुदीना पाउडर डाल रही हूँ, हरा पुदीना है तो वो ले ले, हरा पुदीना ना होने पर हम सूखा हुआ पुदीना भी ले सकते हैं। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। ये डिश भी बहुत टेस्टी है। ये मैंने ऑयल गरम कर लिया है। अब हम छोटी छोटी सी पकौड़ी इसकी फ्राई कर लेंगे। बहुत बड़े पकौड़े भी नहीं बनाना है और बहुत छोटे भी नहीं बनाना है। इसे हमें अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। अभी थोड़ा सा हमें इसे और फ्राई करना है। इसे मंगोड़ी भी बोल सकते हैं, पकौड़े भी बोल सकते हैं। ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे और सारी मंगोड़ी हमें इसी तरीके से फ्राई करना है। तो मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी? ये हमारी मूंग की मंगोड़ी कंप्लीट है। इसमें हम चाट मसाला डाल के इसे सर्व करेंगे। ये हमारा डोसा कंप्लीट है। डोसा और मंगोड़ी बनाने के बाद अब हम बनाएंगे इस Ankurit Moong की इडली, जो कि बहुत हेल्दी और टेस्टी है। इसमें भी हम एक कटोरी सूजी डालेंगे। सूजी डालने के बाद एक कटोरी दही डाल रही हूँ मैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे, टेस्टी के अकॉर्डिंग नमक लेना है। थोड़ा सा मीठा सोडा लेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल डालने से हमारी इडली बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट बनेगी और फुली फुली बनेगी। बहुत थोड़ा सा ही कुकिंग ऑयल लेना है, कोई भी ऑयल हम ले सकते हैं। ऑयल को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम एक चम्मच शक्कर डालेंगे। छोटा एक चम्मच शक्कर ली है, थोड़ी सी हल्दी ली है। हल्दी हमें बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, अगर हल्दी ज़्यादा डाल दी तो हमारी इडली का लुक इतना अच्छा नहीं रहेगा। हमें इसे अच्छे से फेंटना है। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा लेमन जूस। लेमन जूस भी अच्छे से मिक्स करेंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम ये इडली मेकर में थोड़ा सा पानी डालेंगे और ये इडली के सांचे में कुकिंग ऑयल लगा लेंगे। कोई भी ऑयल हम ले सकते हैं, कुकिंग ऑयल लेना है। अब हम ये जो हमारा इडली का बैटर हमने तैयार किया है वो हम इस सांचे में भर देंगे और इस सांचे को इस इडली मेकर में रखेंगे। इडली मेकर में ये सांचे रखने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए स्टीम देंगे। इंशाल्लाह 10 मिनट में हमारी ये इडली कंप्लीट हो जाएगी। मैं 8-10 मिनट बाद देख रही हूँ। अभी हमें इसे थोड़ा सा और पकाना है।
लगभग एक मिनट बाद मैंने इसे देखा है। मैं इसमें चाकू डाल के देख रही हूँ। हमारा चाकू साफ़ सुथरा है, यानी हमारी इडली कंप्लीट है। ठंडा होने के बाद हम इसे सांचे से निकालेंगे। माशाल्लाह, देखिए कितनी सॉफ्ट सॉफ्ट फुली फुली हमारी इडली बनी है। अब हम इस इडली में तड़का लगाएँगे। तड़के के लिए मैंने इस पैन में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है। ऑयल के गर्म होने के बाद हम इसमें राई फ्राई करेंगे। राई फ्राई होने के बाद हम इसमें हरी मिर्ची फ्राई करेंगे। हरी मिर्ची को मैंने बीच में से दो कट किया है। अब कड़ी पत्ता डाला है, थोड़ा सा हम नमक डालेंगे। मिर्ची अगर तीखी है तो थोड़ा सा नमक इसमें ज़रूर ऐड करें। नमक डाल के जब हम मिर्ची फ्राई करते हैं तो वो मिर्ची का टेस्ट बहुत अच्छा रहेगा। अगर मिर्ची में तीखापन कम है तो नमक न डालें। थोड़ा सा लेमन जूस ऐड किया है। लेमन जूस ऑप्शनली है। अगर आप खट्टा मीठा बनाना चाह रहे हैं तो लेमन जूस और थोड़ी सी शक्कर ऐड करेंगे। एक चम्मच में इसमें शक्कर मिक्स कर रही हूँ। छोटा एक चम्मच शक्कर लेना है। शक्कर और लेमन जूस डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। ये हमारा तड़का कंप्लीट हो गया है। इस तड़के को हम इडली में डाल देंगे। हमारी बहुत ही खट्टी मीठी चटपटी इडली कंप्लीट हो गई है। तो ये हमारी अंकुरित मूंग से बनी इडली, डोसा और मंगोड़ी। मेरी ये रेसिपीज़ आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट से करिएगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। Thanks for watching.